नमस्ते दोस्तों, मैं Swapnil Rohankar, scientific vastu consultant, Mangal Vastu, ये मेरे यूट्यूब चैनल में फिर एक बार आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस साइंस का बेसिक कंसेप्ट हमने क्लियर कर लिया है। आज का जो वीडियो है उसमें हम नेक्स्ट जो स्टेज है इस साइंस की डिस्कस करने वाले हैं वो है Importance Of Remedies. तो कौन सी कौन सी रेमेडीज़ इंपॉर्टेंट है और रेमेडीज़ क्यों यूज़ करनी चाहिए, रेमेडीज़ का क्या पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट है, कौन से जोन की रेमेडीज़ क्या हमें देती है, ये मैं आज डिस्कस करने वाला हूँ। Because vastu पुरुष मंडल में जो है हमारे पास टोटल डायरेक्शन है सिक्सटीन, सिक्सटीन डायरेक्शन है, थर्टी टू एंट्रेंसेस है और फोर्टी फाइव अल्केमी ऑफ देवताज है। इतना हमारा ये रफ व्यू जो है वो वास्तु पुरुष मंडल का जो डिटेलिंग है वो है। हमने सिक्सटीन डायरेक्शन देखे हैं, थर्टी टू एंट्रेंसेस भी देखे हैं। तो सिक्सटीन डायरेक्शन के एट्रीब्यूट्स भी हमें पता है, कौन सी डायरेक्शन हमें क्या देती है, कौन से डायरेक्शन से क्या क्या पॉजिटिव इफेक्ट आता है, क्या नेगेटिव इफेक्ट्स आता है। तो Importance Of Remedies, रेमेडीज़ क्यों यूज़ करना चाहिए, सबसे पहली बात यह है कि क्यों रेमेडीज़ यूज़ करें। तो रेमेडीज़ यूज इसलिए करना चाहिए जब कभी भी हम किसी भी भवन की एनर्जी एक न्यूट्रल लेवल पे लाते हैं या उसको बैलेंस करते हैं, न्यूट्रल करते हैं, हर एक वो जोन का जो एनर्जी लेवल है वो बैलेंस करने के बाद अगर हमें कुछ जोन का एम्प्लीफिकेशन करना है या उसकी स्ट्रेंथ बढ़ाना है या उससे और पॉजिटिव रिजल्ट लेने हैं, तब हम रेमेडीज़ अप्लाई करते हैं। तो रेमेडीज़ किस तरह से वर्क करती है और कौन सी रेमेडीज़ है ये भी समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेसिक एक एग्जांपल देके मैं समझाना चाहूँगा। अगर हमने किसी एक छोट एक रेडियो पे हमने एक साउंड अगर चलाया तो उसका एक अपने भवन या घर के एरिया तक ही उसका लिमिटेशंस रहेगा साउंड का। वही साउंड या वही जो साउंड आपने अगर डीजे पे प्ले किया तो उसका जो है पूरे आपके एरिया में साउंड सुनाई देगा। तो ये हो गया एम्प्लीफिकेशन। तो जब कभी भी किसी भी जोन का न्यूट्रल लेवल एम्पलीफाई करना है या उस जोन का एट्रीब्यूट्स पॉजिटिव और उस जोन की एनर्जी को एनहांस करना है, एम्प्लीफिकेशन बढ़ाना है एनर्जी का, तब हम रेमेडीज अप्लाई करके उस जोन का एट्रीब्यूट्स बढ़ाते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर ये किसी भी जोन की एक न्यूट्रल लेवल की एनर्जी चल रही है, ठीक है, विथ रिस्पेक्टिव टाइम, ये है हमने बैलेंस करने के बाद ये एनर्जी लेवल जो है ये बैलेंस करने के बाद का एनर्जी लेवल है, ये न्यूट्रल लेवल है। अब मुझे यही जो एनर्जी लेवल है इसको एम्पलीफाई करना है पर्टिकुलर जोन पर्टिकुलर डायरेक्शन में, सिक्सटीन डायरेक्शन हमारे पास है, तब हम रेमेडीज अप्लाई करेंगे। अगर ये न्यूट्रल लेवल के बाद अगर यही जोन का एनर्जी, ये हर एक जोन का एनर्जी मुझे अगर एम्पलीफाई करना है तो मैं ये एम्पलीफाई कर सकता हूँ विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। ये हो गया एनर्जी, ये हो गया हमारा ये एम्पलीफिकेशन लेवल, ये हो गया बिफोर रेमेडीज, ये हो गया आफ्टर रेमेडीज। रेमेडीज अप्लाई करने के बाद ये चेंजेस आएंगे एनर्जी में।
तो क्यों ज़रूरी है? बिकॉज नॉर्थ से हमारा मैग्नेटिक फ्लो है, north north is very important direction. यहाँ से मैग्नेटिक एनर्जी का फ्लो होता है साउथ में, ठीक है। तो नॉर्थ टू साउथ पोल में मैग्नेटिक एनर्जी है, बिकॉज हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में हम लोग हैं। तो मुझे एनर्जी अगर किसी जोन का बढ़ाना है या एम्पलीफाई करना है तो मैं रेमेडीज यूज़ करूँगा। तो एज पर हिंदू धर्मशास्त्र, ओके, हिंदू धर्मशास्त्र के इससे तो हमें 45 देवतास तो वास्तु पुरुष मंडल में है। जैसे कि इस डायरेक्शन में सूर्य भगवान निकलते हैं तो वो रिप्रेजेंट करते हैं इस डायरेक्शन। हम बोलते हैं कि यार east is the direction of sun planet या सूर्य भगवान की है। तो उसी तरह से हर एक को डायरेक्शन कुछ ना कुछ देती है, या हर एक को डायरेक्शन में जो जो शास्त्र में लिखा हुआ है कि या ये डायरेक्शन ये पर्टिकुलर देवतास की है, ये पर्टिकुलर देवतास ये डायरेक्शन रिप्रेजेंट करती है। अगर हमें उस हमारे लाइफ में वो डायरेक्शन में अगर हम रेमेडीज़ अप्लाई करेंगे तो उसको अगर एनहांस करना है तो वो रेमेडीज़ अप्लाई करने के बाद वो जोन एनहांस होके और पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। जब कभी भी भवन का न्यूट्रल लेवल पे हम एनर्जी लेवल करते हैं उसके बाद हम रेमेडीज़ अप्लाई करते हैं। तो बहुत सारी रेमेडीज़ है। आज मैं बात करूंगा नॉर्थ जोन की जो रेमेडीज़ है। हमारे हिंदू धर्मशास्त्र में यक्षराज कुबेर जी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया हुआ है। यक्षराज कुबेर जी ये गॉड ऑफ वेल्थ है, जैसा आप सभी लोगों को पता है, आपने भी पढ़ा हुआ है, मुझे अलग से बताने की ज़रूरत नहीं है। North is the direction of money and opportunity. हमारे पास 16 डायरेक्शन है, उसका नॉर्थ डायरेक्शन जो है उसका एट्रीब्यूट्स है मनी एंड अपॉर्चुनिटी, जो सबको चाहिए। तो मनी एंड अपॉर्चुनिटीज़ की डायरेक्शन है। अगर आपने सेंटर पॉइंट से सभी एनर्जी लेवल बैलेंस कर दी, और रेमेडीज किस तरह की से होनी चाहिए। कुछ लोग मुझे सवाल पूछते कि सर मैं यहाँ एक पिक्चर या फोटोज़ लगाने से चलेगा क्या? तो नहीं, because we are working in the angular division method. Earth circular है और हर एक ये टाइम के स्लॉट में अर्थ का एंगल चेंज हो रहा है, बिकॉज रोटेशन है अर्थ को। ये पहले भी मैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी के बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया हुआ है और आज भी मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो थ्री डी रेमेडीज होनी चाहिए जो कि हमें एज पर एंगल हम उसको मूव कर सके। तो वो क्या हो सकता है, एक तो स्कल्पचर हो सकता है, स्टेचू हो सकता है, ठीक है, स्कल्पचर या स्टेचू। फोटो ये एक ही डायरेक्शन में फेसिंग होगा, उसको हम एज पर एंगल चेंज नहीं कर पाएंगे। तो नॉर्थ डायरेक्शन में अगर हमने एनर्जी बैलेंस कर ली किसी भी भवन की, आफ्टर दैट हम अगर वहाँ पे यक्षराज कुबेर जी का स्टेचू, मैं आपको बताता हूँ यक्षराज कुबेर जी का जो स्टेचू है, ये स्टेचू, ठीक है, या स्कल्पचर आप अगर प्लेस करते हैं तो आपका वो जोन का जो एम्पलीफिकेशन है, एनर्जी लेवल एनहांस होगा और आपको विद इन 15 डेज डिफरेंस दिखेगा। इसका एक स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। मैं बात कर रहा हूँ वास्तु के पैरामीटर्स सभी एनर्जी के बैलेंस करने के बाद ये रेमेडीज़ हमें प्लेस करनी है, ये बहुत समझना ज़रूरी है।
तो जब हम ये नॉर्थ में प्लेस करेंगे, एक तो सोमा देवता की जगह पे हम ये प्लेस करेंगे, अदरवाइज नॉर्थ के जोन में फेसिंग टू द सेंटर, मतलब सेंटर से फेस करके साउथ में फेसिंग होगा। जब ये यक्षराज कुबेर जी की ये जो स्टेचू है या स्कल्पचर है आप प्लेस करेंगे तो आपको विद इन फिफ्टीन डेज रिजल्ट नजर आएंगे। तो एम्प्लीफिकेशन प्रोसेस जो है रेमेडीज़ का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से एम्प्लीफिकेशन होता है। तो रेमेडीज़ इसलिए इम्पोर्टेंट है कि हम कभी भी किसी भी जोन का एट्रीब्यूट्स जब एनहांस करना होता है, हमें वास्तु में उसकी एनर्जी लेवल बढ़ानी होती है, वहाँ से हमें ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट लेने होते हैं, तो हम रेमेडीज़ अप्लाई करते हैं। तो बहुत सारी रेमेडीज़ है। आज जस्ट मैंने आपको नॉर्थ जोन की जो रेमेडीज़ थी कुबेर जी की, उसके बारे में डिस्कस किया। आप ये स्कल्पचर या स्टेचू कहीं से भी ले सकते हैं, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, लेकिन वो एनर्जाइज हो, डायरेक्शन उसकी फेसिंग टू द सेंटर हो, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये जो स्कल्पचर है, ये स्कल्पचर हम किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमें, मुझे अगर फेस करना है साउथ में, मेरा साउथ या मेरा नॉर्थ कुछ ज़्यादा डिग्री टिल्ट हुआ है मेरे घर में, तो मैं उस डायरेक्शन में लूँगा, क्योंकि सेंटर को फेसिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आगे और रेमेडीज़ के कुछ वीडियोस आएंगे, उसमें मैं बाकी रेमेडीज़ डिस्कस करने वाला हूँ। तो दोस्तों आई थिंक आपको ये शॉर्ट नोट्स मैंने समझाने की कोशिश की कि रेमेडीज़ किस तरह से काम करते हैं टेक्निकली। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.